बाबाँ आमबेड करनी 302 मी जन्मजैनती निमिते नेचनल कौनवेकेशन वायोजन Progressive Foundation of Human Rights द्वारा बाबा अम्बेड करनी 132 में जन्म जैन्ति निमिते नेशनल कॉन्वेकिशन वायोजन गांधी नगर खाते करवामा आव्युहदू भारत रतना बाबा साइब डॉक्टर भीमरा आम्बेड करनी 132 में जन्म जैन्ति निमिते नेशनल पांस्ति याट ना शुमारे इनफोसिटी क्लब रिसोर्ट गांधी नगर काते विमन राइट औने सोचल जस्टीस पर नेशनल कॉन्वेकिशन योजायोज़ा होतू भारत या बंदारन ना गडवय या डॉक्टर बाबा साय भीम्राव अंबिड कर जीने समर्पिता प्रसंगों मा तमाम राज्यो अने युटी एस मा थी पी एप एच आर ना सब्य प्रतिनी दियो ये आकारे क्रम मा हाजरी आपिया थी अने युमन राइट एंड सोस्यल जस्टीस पर तेमना वीचारों नू युगदान आपियो तू आप रसंगे स्री हितेश बै मक्वाना गांदिनगर ना माननीय मेर भावनाबन दवे माननीय पूर्वदार संससभिय अने भाजपना वरिष्ट नेता स्री रमनलाल वरा दारसभि गुजरात अने पूर्व स्पिकर मंत्री स्री नरेश रावल माननीय पूर्व गुरु मंत्री गुजरात सरकार अने वरिष्ट बाजपनेता स्री राजु परमार माननिय पूर्व संस सब्भ्या स्री वीजय केला माननिय पूर्व दार सब्भ्याने वरिष्ट बाजप नेता स्रीमति इदि विया पतेल फिल्म निर्वाता अने जन्रल सेक्रेटरी पी एप एच आर स्री मुकेश पांडे मानवधिकार उलंगन नियंत्रन शैल दिल्लिना माननिय ध्यक्षरी जितेंद्रशी भूद्पुरुवधिक जिल्ला नियादिस वकिर अने सराकार मानवधिकार राकेश पांडे प्रेसिडेंट प्रोग्रेसिव फांडेशन उप यूमन राइट हाजर रहाता अने आप्रसंग यू पस्तित् प्रतिष्टीत व्यक्तिवना विशाण मिढवना उने तेमना आशिर्वाद मारक्द स्थेंद्रसन शाति आ प्रसंग बिर्द अबयखे ओट अमर स्थ हाइद मंगलपांडेkä ओर्ड अखेलंस आ औँशरी प्रतिष्टीत व्यक्तिवना ने सं विश्व विभूद दॉक्टर बाबा साहिव आबेट कर जीनिया आजे 132 मी जन्मा जेन्ती है विश्वनों साउथी मोटू ना साउथी तंदूरस्त ना श्रेष्ट बंधारण ना गडवईया डॉक्टर बाबा साहिव आबेट करें एबने जे बंधारण कडियू ए आजे मी जा देशों पन आजे एन फोलोग करें से दरेक वातनी सावचे दी आ बंधारण मा राखाव मावी से और बंधारण नी ताकाती जे आजे आपनों देश आजे विश्व गुरु तरफ आगण वधीर होसे लोगों शिक्षित बने संगठित बने आ बाबा साहिब ना मुड बनत रहता आजे बाबा साहिब आबेटकर जीनी जन्मा जन्ती निमित्ते आजे आपने जणावता मना आनंद थाएजे के राजे सरकार और केंदर सरकार बाबा साहिब नाव पर अनेक विद योजनाव पत्यारे चाली रही हो आजे बाबा साहिब आबेटकर नी जन्मा जन्ती निमित्ते महत्त्वनी बे जाहरातों करी शेंगे आजे अमारा त्या रंगमंच लगनावाडी अने पार्टी प्लोट अमारा कॉर्पोरेशन एरिया मां अमारी पासेज ये छे सहे वक्ताहिए यह में कोईने सामाजी प्रसंगे दार्मिक प्रसंगे लगना प्रसंगे कह आजे अमें नकी गरिऊ शे के भी पील काड़ दारक हुई तीज या दिमाजी लोगों आधा हो एम जया सिए भाड़ा महां 10 टकानी वड़तर डिसकाउट नीमिया चाहरत सबसे पहले तो मैं आज बाबा साहब भीम रहा हो अमेटगर जी की जयनती के अउसर पर मैं जय भीम बोलूँगा और यहां से सुरवात करते हुए मैं कहना चाहूंगा कि हमारा यह कारवां स्टन 2000 लगातार हम यहां सेमिनार करते जा रहे हैं पुरे भारतवर्स में करते जा रहे हैं और आज इन्फो सिटी रिजॉर्ट कलब म हैं जहां हम मौझूद है यहां पर हमारे मेयर स्रीज़ भाई मक्माना सहां मौझूद है जो तरेक बैक्ति के लिए समाज में शाह किसी भी वर्ग का उनके लिए बहुत अच्छा काम करते हैं और जहां भी इनको जहां भी बन पड़े समाज के लिए ये बगएर प्रोटॉ प्रवाल के बीच इंता के लोगों के बीच में मौजूद रहते हैं। यही एक बाबा सहाब की द्वारा तो सिखाई गई है जो धरोहर है। वो पता चलती है तेश भाई के द्वारा इजमीरी स्तर के निता हैं। जो हमारे बीच में हांपत मौजूद है। साथी में खाउना बेहन दवे जी इनके बारे में तो जो कहूं मैं बहुत कम होगा। क्योंकि बहुत संटू थाउजेंट में मैं बेहन से मिला था। तब महिला में अध्यक्ष थी और सांसद रह चुकी हैं। यह बहुत बड़ी अभूतपुरु बात है कि भारतिय कॉंस्टूशन भारतिय संविदान में जो अधिकार दिये हैं हमको सिक्षा का, स्वास्त का, चिकित्सा का इनको किये बगए कोई भी सांसद लगातार लोगों के बीच में नहीं रह सकता। और बिना इन संसकारों को निखाए हुए हैं, कोई भी सांसद एक जनप्रदी नहीं बन सकता। लेकिन आज भावना बैन दवे, इन्होंने जो कारे आज भारती जनका पार्टी आज आई है, गोधी जी का यूग अभी आया, दो टूथाउजंड, उससे भी पहले से, इनके द्वारा जो है लगातार ये समाज के अंदर कार इच्छे तर चलते रहें, और तरेक वर्ग की लगातार जो है, इन्होंने हमेशा मदद किये, और जहां पर भी जिधर भी जिसको भी लगा पावना बैन दवे ने पहे दिल से जो है, दुए दुनिया के मदद में आगे बढ़ी, आज ये हमारे ही समझ पर है, ये भी बाबा साब, भी बिटकर जी के बनाय हुए आज बाबा साब बिटकर जी की जनती पर मौझूद है, मैं बहुत बहुत आभारी हूं इनका, साथी में राचु भाई परमार जी जो दो से तीन बार आजसभा, तीन बार आजसभा से सांसद रहे चुके, कोई मजाग बात नहीं है, राजसभा से होना तो बहुत ही नामु होता हमारी जिन्दा है तब तक माना हुए परमू बरतन कॉंग्रेस द्वारा करवा मां आवी, अने इटला वाटन हुँ कहुछू, के त्ये जो द्वेस थयो छे एमनी साथे, बाबा साहब कोई समाजना सिमीत नेता ना थी, अने सिमीत रहेवा बंड ना जो ही है, आजे सवथी कुचू व्यक्तितों छे, आजे आ का आजे लेकर, वाँ सुंदर करो चो एमाटे अभी, दौक्टरेट हता, एटलूज नाही जर्मानी मां पड आभ्यास करियो, लंदेनिकरों कुल मां पड आभ्यास करियो, एमने फोलोंब्या उनिवर्सीटी मां पड आभ्यास करियो, आम जो ही है तो एमने घणा वधा एवन प्राप्त करिया छे, जे इंट्रेस्टाल एवाण प्राप्त करिया छे, अन्ने नेस्टाल एवाण प्राप्त करिया छे, अन्ने खोब अभ्यासु लपती है ता, आपड़े जानिया छे के नांपण दी अंदर एमना जे सिक्षक हता, ब्रामण सिक्षक हता, आ एमने आमबेर कर सरने आपी छे आमा वाडियकर एवे अमनी सरनेम हती परन्तु एनी बदले ब्रामण सिक्सक जे हता एक ला वदा खुश हता कि आ बालक साचो ब्रामण छे अने एमने पोता नी अटक आपी हती अने एटला कुशाक्र मुद्धी ना हता कि आटनो अप्यास करया पछी ते ओ दिरे दिरे पोलेटिक्स प्रावया गांधी जी साथे एमनो परी चाहित है ओ जो कि गांधी जी साथे बदा ज्वीश्वे नी अंदर एमना मान्यताओ एक समान नो थी परन्तु राज नीती नी अंदर आवया अने त्यार पछी आपने जानिया चे कि शुर्तालिस्ति आज गड़ा बदा काम करया एमने वाटा कंजर्वेशन जे पाडी नू घड़ा बदा एवा डेमों ने प्रोजेक्ट एमना समय नी इंदर कुका गाड़ा मात्रान मात्रान मोटा प्रोजेक्ट करया था अन्ने एज रिदे आर्मी आई रिजर्बेंग आफ इंडिया आपना अन्ने एमनी जे महानता हती एमना पंच तीर्फ करया थे अन्ने सन्मान आप्यों छे एबुदन मोटी जीनों आभार मानूचु काड़के ए बाबासाहे मामेडतर ना जीवन में वाद्ता वाद्ता हूं बोदे प्रभावित्त है गई भोग बनिया ते जो ग्रेशन ले आपने जानिया छे बहुत सारी बुद्धिम उत्ता हो तो राज नहीं थी के कोई पर चत्र नी अंदर एने आगल आवा निवा नई आजे इतियास्ति अंदर पड आमबेडकर जी मुझे स्थान जो ये स्थान नती धीरे धीरे आपने करी भारत नी वधी युणिवर्सिटि नी अंदर आमबेडकर साहीं हिए चेर आपने राखी छे औने जहना द्वारा युणिवर्सिटी पर आपने गुजरात नी अंदर जी मुझे बौबा शायब आजे आपने इमने सन्मान आपिये चिये पड़ मने लागे चिके एमनू सन्मान मने थोडिक दर्द ए वातनू दोस्तों जो आज ये प्रोग्रिसी फार्मनेशन आफ पे बाबा साथ के जनन दियास पे समझे हमारे लिए भी तोफा है कि हम लोग पेक अउसर मिला है कि हम लोग आपके बीच में आके दोस्त कह पा रहे हैं और इसका एक्रम का युजन दिया जाना है तो थैंक यू